हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ में वेजिटेबल पुलाव बनाने की रेसिपी जो किसी भी बिरयानी से कम नहीं है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और ये न्यू डिफरेंट तरीके से वेजिटेबल पुलाव आप भी बनाएँ, जिसका टेस्ट और जायका बिल्कुल भी बिरयानी से कम नहीं होता है। बिल्कुल न्यू डिफरेंट रेसिपी है और इसके साथ में मैं आपको एक चटनी बनाना बताऊँगी जो कि इसके साथ में बहुत अच्छी जाती है। तो दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत ज़बरदस्त है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए फिर कैसे बनाना है इसे देख लेते हैं। तो टमाटर, पाँच टमाटर लिए हुए मीडियम साइज़ के पके हुए टमाटर हैं और ये देसी टमाटर है जो कि अच्छे खट्टे भी होते हैं और पके हुए रहते हैं। तो यहाँ पे पहले हमें इसको जला लेना है। तो इस तरह से मैं बर्नर पे ही एक जाल रख करके इसे जला ले रही हूँ, जिससे ये जो है पूरी तरह से अच्छे से पक जाएगी और फिर इसका जो सौंधापन आएगा ना, उससे चटनी बहुत अच्छी बनेगी। तो यहाँ पे आप चाहें तो इस तरह से कर लें या फिर अगर कोई आपके पास में अंगीठी वगैरह है उस पर भी आप इसे जला सकते हैं। तो टमाटर को मैंने इस तरह से रोस्ट कर लिया है और साथ में मैंने एक लहसुन भी रोस्ट की है और ये लहसुन बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है, छोटी है, जो कि मैं पूरा ही इसमें यूज़ करूँगी। तो अब जब लहसुन और टमाटर इस तरह से रोस्ट हो चुके हैं तो हमें इसकी जो ये ब्लैक स्किन है ना, उसको अलग कर लेनी है। तो वैसे भी टमाटर की जो हार्ड स्किन होती है वो इस तरह से बहुत ईजिली निकल जाती है। अगर आपको ये प्रोसेस नहीं करना है और फिर भी अच्छी चटनी बनानी है तो मैंने ऑलरेडी वो भी अपलोड किया हुआ है, मैंने रेसिपी डाली है, तो आप एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा। एक और ऑल्टरनेटिव है जिससे आप ज़बरदस्त जायकेदार चटनी बना सकते हैं, तो ज़रूर चेक कर लीजिएगा रेसिपी को। तो अभी यहाँ पे लहसुन की जो कलियाँ हैं इन्हें हमें इस तरह से तोड़ लेना है और इसके छिलके अलग कर लेने हैं और साथ साथ में टमाटर को भी वैसे ही स्किन से अलग कर लेना है। तो अभी यहाँ पे एक जार लिया मैंने, जिसमें मैं आधी प्याज डाल रही हूँ, आधी बिल्कुल चॉप कर कर प्याज डाली है मैंने और कुछ लहसुन की कलियाँ डाल रही हूँ मैं इसमें। और इसके साथ ही मैं इसमें कुछ और भी चीज़ें डालूँगी। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे डाल रही हूँ हरी मिर्चें। टेस्ट के हिसाब से आप हरी मिर्चें रखिएगा, ज़्यादा तीखी हैं तो एक दो ही रखें, मैंने यहाँ पे चार मिर्चें डाली हैं। एक मुट्ठी हरा धनिया डाल रही हूँ और एक छोटे चम्मच भुना हुआ कुटा हुआ ज़ीरा डाल रही हूँ। और अब मैं क्या कर रही हूँ कि सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी, बिल्कुल दरदरा सा ये हो जाएगा। और जब ये इस तरह का हो जाए तो इसमें डालना है नमक टेस्ट के हिसाब से और टमाटर जो कि हमने पील कर कर रखा है। साथ में एक चम्मच हमें सरसों का तेल डालना है। अगर आपके पास में ये सरसों तेल नहीं है तो आप ऑलिव ऑयल यूज़ कर सकते हैं। कच्चा तेल मत यूज़ कीजिएगा, ऑलिव ऑयल हो या फिर सरसों का तेल तो ही डालिएगा, रेगुलर ऑयल नहीं डालना है आपने। तो बस यहाँ पे ये सारी चीज़ें डाल दी हमने और डालकर इसे बस ग्राइंड कर लेना है। पानी बिल्कुल नहीं डालें क्योंकि टमाटर में काफ़ी मॉइस्चर होता है, इसी से ये ग्राइंड होकर ज़बरदस्त सी चटनी बनती है। तो बस ये ज़बरदस्त जायकेदार चटनी हमारी रेडी हो चुकी है। इसे आप इस पुलाव के साथ में खाएं या फिर as a side dish serve करें, बहुत अच्छी लगेगी, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए हम पुलाव बनाना शुरू करते हैं। तो पुलाव बनाने के लिए मैंने दो कप चावल भिगो कर रखा हुआ है। चावल मैंने बहुत ज़्यादा टाइम भिगोया नहीं है, तो यहाँ पे मैंने बस बनाना शुरू किया है और पाँच मिनट हुए हुए चावल को भिगोते हुए। तो बस मैं पुलाव बनाना शुरू कर रही हूँ। अब यहाँ पे एक बड़ा वेसल लिया है मैंने और जिसमें मैंने डाला है one by four cup oil. और जब ये तेल गर्म हो गई है तो इसमें मैं एक मीडियम साइज़ की प्याज बारीक कटी हुई इसे फ्राई कर ले रही हूँ, बिल्कुल गोल्डन फ्राई कर कर हमें इसे निकाल लेना है। और अब उसी तेल में जिसमें हमने प्याज फ्राई की थी, कुछ खड़े मसाले डालने हैं, जिसमें मैंने डाला है एक बड़ी इलायची, दो हरी इलायची, साथ में मैंने कुछ काली मिर्चें डाली हैं और एक छोटे चम्मच ज़ीरा डाला है। ये खड़े मसाले हमारे क्रैकल हो चुके हैं तो इसमें मैं डाल रही हूँ एक कप काजू, टूटे हुए काजू है मैंने यहाँ पे डाला है और इसमें मैं डाल रही हूँ चार हरी मिर्चें और इन्हें मैं हल्का सा फ्राई कर ले रही हूँ। तो बेसिकली काजू हल्की हल्की फ्राई हो जाएगी, बिल्कुल गोल्डन सी हो जाएगी। तब तक इसमें आपने फ्राई करना है इसे और उसके बाद इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे एक छोटे चम्मच और यहीं पे मैं नमक डाल रही हूँ। तो नमक यहाँ पे जितना आपको वेजिटेबल पुलाव में जाएगा यहीं पे डाल दें, ईजी होता है और एक ही बार में डाल देते हैं और यहाँ पे अदरक लहसुन भी जल्द भुन जाएगा इसलिए डालिएगा। और डालकर बस हमें जब तक अदरक लहसुन की जो रॉ स्मेल है वो ख़त्म नहीं हो जाए तब तक आप इसे भून लीजिए मीडियम फ्लेम पे। तो यहाँ पे अदरक लहसुन भुन चुका है और अब मैं इसमें एक एक वेजिटेबल्स ऐड करूँगी। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं बीन्स डाल रही हूँ। तो बीन्स को मैंने इस तरह से एक एक इंच के पीसेस में कट कर कर रखा हुआ है, वो डाल रही हूँ और डालकर एक बार अच्छे से मिलाती जाऊँगी। तो यहाँ पे नमक मैंने आपको बताया डाल चुकी हूँ मैं और इसमें एक एक वेजीज डाल रही हूँ। बीन्स डालने के बाद में मैं इसमें आलू डाल रही हूँ। आलू को मैंने इस तरह से छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर कर रखा हुआ है। इसके साथ ही मैं इसमें कैरेट्स डाल रही हूँ। कैरेट को भी मैंने इसी तरह से क्यूब्स में ही काटा है और सारी सब्जियों के साथ मैं यहाँ पे फ्राई किया हुआ प्याज डाल रही हूँ। प्याज की आधी क्वांटिटी यहाँ पे डालकर अभी हमें बहुत अच्छे से इसे मिलाना है सारी चीज़ों के साथ में। तो अदरक, लहसुन, नमक, ये फ्राई की हुई प्याज और ये सारी चीज़ें हमें बहुत अच्छे से भूननी है। तो एक से दो मिनट तक सारी चीज़ों के साथ में आप सारी सब्जियों को बहुत अच्छे से भून लीजिए, जिससे इसका कच्चापन दूर हो जाए और बहुत अच्छा सा फ्लेवर आ जाए सब्जियों में। तो यहाँ पे सब्जियाँ बहुत अच्छे से भुन चुकी हैं तो अभी मैं भूनती जा रही हूँ और एक एक कर सारी चीज़ें इसमें ऐड भी करती जा रही हूँ। तो अब यहाँ पे जब सब्जियाँ भुन चुकी हैं, बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है यहाँ पे। प्याज वगैरह जो हमने भुनी हुई डाली है उसकी वजह से तो अब मैं इसमें टमाटर डाल रही हूँ। टमाटर मैंने यहाँ पे एक छोटे टमाटर डाली है, बहुत ज़्यादा बड़ी टमाटर नहीं डालें और टमाटर के साथ में ही मैं एक चम्मच दही डाल रही हूँ। दही ज़रूर डालिएगा और इसके साथ ही मैं इसमें एक कप मटर डाल रही हूँ, हरे मटर, और अब इन्हें वापस से भूनूँगी मैं। तो यहाँ पे टमाटर का भी अपना मॉइस्चर होगा, प्लस दही का थोड़ा बहुत मॉइस्चर होगा। इसमें सब्जियाँ बहुत अच्छे से भूनेंगी और जो सब्जियाँ हमारी भुन रही थी उनका भी खुद का मॉइस्चर है, तो इन्हीं के साथ में ये बहुत अच्छे से भुन रही हैं, तो एक्स्ट्रा पानी नहीं डालना है अभी। सब्जियाँ भुनी रही थी तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक ये मसाला जो कि है चिकन मसाला। तो यहाँ पे बन रही है वेजिटेबल पुलाव, लेकिन हम इसमें ऐड करेंगे ये चिकन मसाला। एक बड़े चम्मच मैंने डाला है, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, आप डालकर देखिएगा। और इसी से ये जो पुलाव है ना, किसी बिरयानी से कम नहीं बनती है, तो कोशिश कर कर एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत अमेजिंग बनेगी, ये मेरी गारंटी है और आपको बहुत अच्छी लगने वाली है। तो यहाँ पे देखें, अभी ये मसाला डालकर मैं इसको अच्छे से भून रही हूँ।
बेसिकली हमें इसकी भुनाई बहुत अच्छे से करनी है। तो एक से दो मिनट तक आप सारी सब्जियों में ये चीज़ डालकर अच्छे से इसे भून लीजिए, जिससे कच्चापन नहीं रहे और मसाला बहुत अच्छे से भुन भी जाए। तो देख रहे हैं आप, कलर कितना बदल चुका है। बहुत अच्छे से ये कोटिंग सी आ गई है मसालों की। बहुत ज़्यादा मसाले नहीं, लेकिन बहुत कम मसालों के साथ में ये बनकर तैयार होगी और बहुत ज़बरदस्त बनेगी। तो देखिए, इतना मसाला जैसा मैंने आपको दिखाया है वैसे ही रहना चाहिए। जब ये मसाला डालकर भुन गया है तो अब मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। तो चावल का जस्ट डबल पानी डालूँगी क्योंकि चावल मैंने भिगोया नहीं था। अगर मैं भिगोती तो फिर कम डालती, लेकिन चावल बस भिगोया है और रेसिपी शुरू की है बनाना। तो बस यहाँ पे मैं चावल का डबल क्वांटिटी पानी डाल रही हूँ चार कप, दो कप चावल के लिए चार कप पानी और इस पानी में मैं अच्छा बॉयल आ जाने दूँगी। पानी में यहाँ पे बहुत अच्छा सा बॉयल आ चुका है तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ one by four tea spoon गरम मसाला। ये मेरा होममेड गरम मसाला है। और ये कैसे बनाया है मैंने, आप एक बार रेसिपी ज़रूर चेक कर लीजिएगा और अगर आपके पास में अपना गरम मसाला है तो वो भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे पानी में ऑलरेडी बॉयल आ चुका था, मैंने ये गरम मसाला भी डाल दिया और अब मैं इसमें चावल डाल रही हूँ जो कि मैंने वॉश कर कर रखा था। तो ये सारा सारा चावल यहाँ पे डाल दें और जितने टाइम में मैंने चटनी तैयार की है, रेसिपी बनाना शुरू की, उतने टाइम में चावल को भीगते हुए पाँच से दस मिनट हो चुके थे तो ऑलमोस्ट ये अच्छी भीग चुकी है तो यहाँ पे डाल दे रही हूँ मैं। इससे भी ज़्यादा अगर हमें इसको भिगोना होता तो फिर हम पानी कम डालते तो रेशियो पानी का अच्छे से डालिएगा, समझ कर डालिएगा। तो यहाँ पे चावल अच्छे से डाल दिया मैंने, बराबर से चला दे रही हूँ, लिड लगा दूँगी और पाँच मिनट बाद में हमें वापस से इसे एक बार ओपन करना है और इसको वापस से चलाना होगा। तो पाँच मिनट हो चुके हैं, मैं लिड हटाकर एक बार इसे बहुत अच्छे से मिलाऊँगी, जिससे चावल को स्पेस मिलेगा और ये बहुत अच्छे से खिले खिले बनेंगे। अगर नहीं चलाते तो फिर अच्छे चावल नहीं बन पाते हैं तो एक बार पाँच मिनट के बाद में अच्छे से चावल मिला दीजिए सारी चीज़ों के साथ में, जिससे चावल को अच्छा स्पेस मिले और ये बहुत अच्छे से पकेंगे फिर। चावल को मैंने इस तरह से चला दिया है और अब वापस से इसे लिड से कवर करूँगी और आगे के सात से आठ मिनट बाद मैं इसे ओपन करूँगी। फ्लेम मीडियम रखी है मैंने और मीडियम फ्लेम पे ये हमारे पुलाव तैयार हो रही है। तो अब देखें यहाँ पे कुछ पहले के पाँच मिनट के बाद में सात आठ मिनट और हो चुके हैं और अब यहाँ पे मॉइस्चर बिल्कुल कम हो गया है और चावल भी थोड़ा खिलना शुरू हो चुका है। तो इस बार जेंटली हमें बस ऊपर नीचे करना है, चावल को अच्छे से मिलाना है। अब यहाँ पे चावल को हमें दम पे पकाना होगा, इसलिए बस मैं हल्का सा स्टर कर रही हूँ इसे, जिससे चावल नीचे ऊपर हो जाए, नीचे के चावल ऊपर ऊपर के चावल नीचे चले जाएँ। और अब यहाँ पे कुछ चीज़ें डालनी है इसमें। तो यहाँ पे मैंने जो फ्राई की हुई थी प्याज ना, वो डालूँगी सबसे पहले। इस तरह से पूरे तरफ़ इसकी लेयर जैसी लगा दूँगी और इसके ऊपर डालूँगी मैं बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब यहाँ पे लिड से हमें इसको ढक देना है, कवर कर देना है और हमें इसे दम पे पकाना है। तो दम पे पकाने के लिए मैं नीचे एक आयरन का तवा लगा रही हूँ और इसके ऊपर इस वेसल को रखूँगी और आगे के पाँच से सात मिनट तक हमें इसे दम देना है। तो तवा अगर गर्म नहीं है तो पहले उसे प्री हीट कर लीजिए, उसके बाद में फ्लेम को बिल्कुल स्लो कर दें और स्लो फ्लेम पे इसे दम दे दीजिए।
अब यहाँ पे हमारी पुलाव कम बिरयानी बिल्कुल रेडी हो गई है, दम मिल चुका है इसे। तो अब टाइम है इसे ओपन करने का। तो यहाँ पे ये देखें, वाह कितना प्यारा सा यहाँ पे खूबसूरत सा भाप बना है और ये खुशबू बहुत अच्छी आई है यहाँ पे। तो बस मैं इस तरह से आपको मिलाकर दिखा रही हूँ। ये देखिए कितने खिले खिले हुए चावल हैं, बिल्कुल भी चिपके नहीं हैं और परफेक्ट मेजरमेंट के साथ में पानी डालकर मैंने यहाँ पे इसे तैयार किया है। और ये परफेक्ट वेजिटेबल पुलाव किसी भी बिरयानी से कम नहीं, आप इसे खुद टेस्ट करेंगे और आपको ये महसूस होगा कि सच में इसका टेस्ट वाकई किसी बिरयानी से कम नहीं है। Super amazing and very delicious ये हमारी वेजिटेबल पुलाव बिल्कुल रेडी हो गई है और इसे आप सर्व करें गर्मा गर्म इस चटनी के साथ में, गज़ब की लगेगी। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपके यहाँ पे कोई गेस्ट आ रहे हैं, कोई पार्टी है, छोटी सी गेट टुगेदर है, तो उसमें ये रेसिपी आप ज़रूर बनाइए, सभी को बहुत अच्छी लगेगी और सब आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। तो यहाँ पे इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कैसी लगी आपको मेरी ये वेजिटेबल पुलाव की रेसिपी मुझे ज़रूर बताइएगा। ट्राई करते हैं इसे आप तो मुझे अपने फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। लाइक और शेयर कर दीजिएगा वीडियो को, कमेंट करना नहीं भूलें और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिर मिलूंगी मैं नेक्स्ट टाइम एक नई इंटरेस्टिंग रेसिपी लेकर। तब तक अपना और अपनी फैमिली का रखिए बहुत सारा ख्याल। Bye, thanks for watching.